दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके पास Samsung का फ़ोन है और आपके Samsung के फ़ोन में आपका मैसेज सेंड नहीं होता है, जैसे आप किसी को भी मैसेज सेंड करते हैं, सेंड करने के बाद आपका मैसेज सेंड नहीं होता है और आपके सामने आ जाता है could not send message, तो आप अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे कि हम इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। हम यहाँ पर एक एसएमएस भेजना चाहते हैं इस नंबर पर और यहाँ पर हम कुछ भी यहाँ पर भेज देते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर अपना सिम कार्ड चूज़ कर लेते हैं और इस तरीके से हम एक मैसेज यहाँ पर भेजते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा मैसेज सेंड नहीं होता है और हमारे सामने आ जाता है could not send message. तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे अपने Samsung के फ़ोन में। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है कि आप जिस नंबर पर मैसेज सेंड कर रहे हैं एक बार उसे यहाँ से डिलीट करेंगे, तो उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद वो नंबर यहाँ से आपका डिलीट हो जाएगा। डिलीट होने के बाद अब आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि आपके सिम कार्ड पर आपका एसएमएस का पैक है या नहीं, यानी कि आप जिस सिम से आप मैसेज को भेज रहे हैं उसमें आपका एसएमएस का पैक है या नहीं। अगर नहीं है तो आपका एसएमएस सेंड नहीं होगा। और आपको ये भी चेक करना है, जैसे आपको डेली 100 एसएमएस मिलते हैं भेजने के लिए, तो कहीं आपने 100 एसएमएस भेज तो नहीं लिया है और उसके बाद फिर से आप भेज रहे हैं तो आपका एसएमएस सेंड नहीं होगा। जैसे कि आप अपने किसी भी सिम में आप एक सौ निन्यानवे रुपये का या आप तीन सौ रुपये का रिचार्ज कराते हैं तो डेली आपको डेढ़ जी बी डाटा मिलता है और सौ एसएमएस मिलते हैं पर डे, यानी कि रोज़ आप सौ एसएमएस भेज सकते हैं। अगर आप सौ एसएमएस भेजने के बाद फिर से अगर आप भेजेंगे एक ही दिन में तो आपका एसएमएस सेंड नहीं होगा। तो ये भी आपको अपने फ़ोन में चेक करके रखना है और आपको अपने सिम में चेक करना है कि आपका कहीं डेली का एसएमएस पैक तो ख़त्म नहीं हो गया है, तो आपको अगले दिन ट्राई करना है। उसके बाद अगर आपका ये सारा सही है और फिर भी आपका एसएमएस सेंड नहीं होता है, तब आपको करना क्या है कि अपने फ़ोन से एक बार अपना सिम कार्ड बाहर निकालना है और अच्छे से उसे आपको साफ करना है और फिर आपको अपने फ़ोन में डाल देना है। हो सकता है कि उस वक्त आपका सिम कार्ड अच्छे से काम ना कर रहा हो, जिसकी वजह से आपका एसएमएस सेंड नहीं होता है। उसके बाद इतना काम करने के बाद चेक करेंगे होता है या नहीं सेंड एसएमएस। अगर फिर भी नहीं होता है तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सर्च कर देना है रीसेट। तो आपके सामने आ जाएगा नेटवर्क की सेटिंग आ जाएगा, देखने को मिलेगा रीसेट नेटवर्क की सेटिंग। आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सामने सेकेंड ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना सिम कार्ड चूज करना है, जिस सिम से आप इंटरनेट यानी कि आप एसएमएस सेंड करते हैं। तो यहाँ पर सिम कार्ड चूज करने के बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करेंगे, अपने फ़ोन का पैटर्न डालेंगे और यहाँ से आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। जो आप सोच रहे हो कि हमारा डेटा डिलीट हो जाएगा। उसके बाद आपको सेट रीसेट पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखेंगे कि आपका सेटिंग यहाँ पर रीसेट हो चुका है। इतना काम करने के बाद अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है।
जब आप यहाँ से बैक आ जाएंगे, बैक आने के बाद आपको अपने एसएमएस एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा आई बटन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। आई बटन पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर परमिशन पर क्लिक करना है। परमिशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है एसएमएस के नाम से, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपने एसएमएस का परमिशन अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि बैक आना है और बैक आने के बाद यहाँ पर जब आप नीचे आएंगे तो यहीं पर आपको मिल जाता है स्टोरेज, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद क्लियर चेस कर देना है सबसे नीचे और मिल जाएगा क्लियर डेटा, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप एक बार इसे ओके करेंगे। ओके करने के बाद अब यहाँ से आप बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद अब आपको अपना एसएमएस एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और देखना है कि आपका एसएमएस सेंड होता है या नहीं। तो हम यहाँ पर अपना एसएमएस एप्लीकेशन ओपन करेंगे। एसएमएस एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर आप जिसे भी मैसेज सेंड करना चाहते हैं उसका नंबर डालकर आप इस तरीके से ओपन कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। उससे पहले हम आपको ये भी बताना चाहेंगे, अगर आपके फ़ोन में दो सिम कार्ड पड़े हुए हैं तो आप ये भी चेक करिए कि आप किस सिम से अपना मैसेज सेंड कर रहे हैं। हो सकता है कि आपसे आपके सिम वन में आपका एसएमएस पैक ना हो और आप उसी सिम से अपना मैसेज भेज रहे हैं और आपको नहीं पता है। तो सबसे आप नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करेंगे, यहाँ पर आपको मिल जाता है टेस्ट मैसेज, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके दोनों सिम कार्ड आ जाएंगे। जिस सिम से आप इंटर यानी कि जिस सिम से आप मैसेज भेज रहे हैं वही सिम आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है जिस सिम में आपका मैसेज पैक हो। तो यहाँ मैं यहाँ पर अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद अब यहाँ पर हम कोई भी एक मैसेज इस तरीके से सेंड करते हैं और अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा यहाँ पर जो भी मैंने यहाँ पर मैसेज को सेंड किया है और वो हमारा यहाँ पर मैसेज सेंड हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हमारे सामने कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आएगा और नॉट सेंड हमें देखने को नहीं मिलेगा और हमारा फेल भी नहीं होगा। तो कुछ इस तरीके से आप अपने फ़ोन के अंदर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और आपका सारा का सारा मैसेज सेंड होता रहेगा और आपके सामने could not send SMS problem नहीं आएगा आपके Samsung के फ़ोन में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।